हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWT जॉप में सरकारी प्रवक्ता भर्ती 2024 डेटेल अडवर्टीजमेंट जारी हो चुका है पहले शौर्ट नोटिस जारी हुआ था तो मुझे लगा जब डेटेल अडवर्टीजमेंट आ जाएगा तब ही आप लोगों को बताया जाए तो कल से ही आविदन स्टार्ट हो चुके हैं बिल्कुल पर्मानेंट पोस्ट रहने वाली है अराजपत्रित अस्थाई और स्थाई अंसदाई पैंशन योजना के तैत माधमिक सिक्षा विभाग के दौरा ये वेकेंसी है आयो सीमा की अगर हम बात करें तो 21 वर्च नियून्तम है और अधिक्तम 42 यर तक के कैनिरेट इसमें आविदन कर सकते हैं किसी विराज़े के कैनिरेट अगर यहाँ पर एलिजिब्रिटी क्राइटेरिया एज इसके बीच में आप आ रहे हैं तो बिलकुल आप आविदन करें इसमें जो है कुल पदों की संख्या 613 है पांसो पचास पद सामानने साखा के हैं और 63 पद जो है महला साखा के रहेंगे सैलरी तो आपको दिखाई दे रहा है तमनेल पर और यही अड़र्टीजमेंट से ही लिया है 47,600 बेसिक वे से 1,51,000 तक सैलरी रहने वाली है अब इसमें जो है जो सामानने साखा के 550 पद हैं इसमें आप विशय देख लें कौन सा विशय है अगर आपका विशय है तो अन्तु तक वीडियो के बने रहें हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, बहुतिक सास्त्र, रसाइन सास्त्र, गनित, जीविज्यान, नागरिश सास्त्र, अर्थ सास्त्र, इतिहास, भूगोल, समास सास्त्र, कला, वानिज, क्रसी सास्त्र ठीक है और इसमें रिक्तियों की संख्या ये कुल रिक्तियों की संख्या है इसमें जर्णल कैटिकरी की अलग है EWS के अनसूचित पिश्डावर्ग, अनसूचित जनजाती और अनसूचित जाती तो इनमें डिवाइड किया गया है, पूरी PDF फाइल जो है एक ही वीडियो में कवर कर पाना संभब नहीं है क्योंकि 140 pages की ये पूरी PDF फाइल है आप लोगों को link share कर दिया जाएगा इसी वीडियो के नीचे description box में आप पूरी PDF फाइल जो है पढ़ेंगे, अपना subject देखेंगे category wise जो है, कितने पद हैं, वो सारी चीज़े देखेंगे सामाने साखा के बाद जो है, महला साखा के कुल जो है 63 पद है, इसमें कौन सा विशे है तो इसमें भी हिंदी, इंग्लिस, बहुतिक सासर, रसाइन सासर, गणित, जीविग्यान, नागरी सासर, इतिहास, अर्थ सासर, भूगोल और ग्रह विग्यान सामाने साखा और महला साखा दोनों में subject अलग है, त्यान रखिएगा ठीक है, ऐसा ना सोचें, कि महला साखा में ये पद है, सामाने साखा आपने देखा ही नहीं, और उसमें आपका पद है, और आप पूरुस अभ्यरती है और महला साखा में भी जो है, category wise जो है, इनको बाटा गया है ये जीज मैंने आप लोगों को thumbnail में बता ही दी, प्रवक्ता पद का नाम है, मादमिक सिक्षा विभाग, 613 कुलपद, 550 पद सामाने साखा, 63 महला साखा के, salary level 8 के according, पद का स्वरूब जो है, पर्मानेंट भी है, और अर आस्थाई भी है, पैंचन योजना तो रहेगी, IUC म 21-42 वर्ष है, आप देख लेते हैं, अनिवारे सेक्षिक योगिता, तो प्रवक्ता, समासास्त्र, भुगोल, अर्थसास्त्र, इतिहास, भौतिक सास्त्र, रसायन सास्त्र, गणित अंग्रेजी, इसके लिए जो है, यहाँ पर post graduate आप हो, किसी भी राज्चे के candidate आवेदन क में, कि आपकी जो है, post graduation में इतनी percentage होनी चाहिए, कितनी भी हो, first division है, आपकी second division है, आयू सीमा में छूट जो है, यहाँ पर, क्योंकि वेकेंसी जो है, कहां से जारी की गई है, वेकेंसी उत्राखन लोग सिवायोग हरीद्वार के, द्वारा जारी की गई है, ठीक है, और व वीडियो बन गया, online आविदन पत्र भढ़ने की जो last date है, वो 7 November है, तो आप आराम से जो है, भर सकते हैं, ठीक है, परिक्षा सुल्क 7 November 2024 तक रहेगा, यहाँ पर जो भी fees ली जा रही है, तो वो भी जादा नहीं है, online आविदन पत्र में संसोधन परिवर्तन करने की तिथी 19 November 2024 से 28 November 2024, जो भी महतवपूर्ण चीज होगी, वो मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगी इस वीडियो में, बाकिया खुझ से पढ़ना जरूरी है, EWS के अनिरेट जो है, आविदन की अंतियम तिती तक जो है, उनका EWS का प्रमान पत्र वैद होना चाहिए, अभ्यर्ती ए सामानने साखा और महला अभ्यर्ती दोनों साखाओं, है तू ओनलाइन आविदन कर सकती है, तो इसमें महला कैंडिडेट के लिए काफी अच्छा रहेगा, सामाने साखा में आविदन कर सकती है, और महला साखा उसमें तो करही सकती है, अब यहाँ पर example दे दिया है, जैसे क आपको दो सब्जक्ट के लिए आविधन करना है तो उसके लिए जो है एक ही ओनलाइन आविधन करना होगा जैसे कि यदि एक सामानने श्रिणी की महला व्यर्थी प्रवक्ता हिंदी शुल्क डेड़ सो रुपे लगेगा और अंग्रेजी के लिए भी आविधन करना चाती है तो इसमें डेड़ सो रुपे लगेगा तो एक ही आविधन पत्र आप भरेंगे लेकिन सुल्क कैसे रहेगा यहाँ पर तीन सो रुपे आपका लगेगा ठीक है एक बार इसको थोड़ा सा और समझें यहाँ से दोनों विश्यों हेतु अनिवारे सेक्षि के एरता धारित अगर करती है जैसे कि हिंदी और अंग्रेजी दोनों के लिए आपको भड़ना है वो दोनों साखाओं सामाने साखा और महला साखा के उक्त विश्यों हेतु आविधन करती है तो उसे दोनों साखाओं, हिंदी और अंग्रेजी, सामाने साखा और महला साखा के लिए प्रोसेसिंग सुल्क के अत्रिक्त, निर्धारेत सुल्क अलग-अलग आपको देना होगा तो ये 1.500-1.500 रुपे तो आपके रहेंगे ही, और दूसरा महला साखा के लिए आप अगर करती हैं, तो इसमें भी 1.500-1.500 आपके रहेंगे क्योंकि आप दोनों साखाओं में आवेदन कर रहें हैं, दोनों में हिंदी इंग्लिस है, ठीक है? तो इसमें जो है आपको 600 रुपे आपके यहां पर लगेंगे, ठीक है? तो ये समझ में आया होगा रितियों का विवरन जो है, बता दिया है, तो जो भी इंपोर्टेंट बात होती है, मैं आप लोगों को वीडियो में क्लियर करती हूँ, और लिंक जरूर शियर किया जाता है, ताकि आगर कोई भी डाउट है, तो आप बिलकुल देख सकते हैं, भारत का नाकरिक हो, तो इस पत के लिए सीधी भरती है, यानि कि एक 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 जाम, सीधी भरती का मतलब होता है, एक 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 जाम और आपका सिलेक्शन, और यहां पर अभ्यारती विज्यापन का सम्यक रूप से आप लोकन करने ही तू, आयो की वेबसाइट, टी एस डूट यूके डॉर्में बस गूगल पर आप सर्च कर लें, या फिर आप लोकों को लिंक तो दिया ही जाएगा, क्यों कैसे जो है फिल करना है, वो आपको यहां से देखना होगा, शुल्क जो है यहां पर, देखें आप, जो जनल कैटिगरी है, तो आविदन शुल्क जो है, डेड़ सो रुपे है, प्रॉसेसिंग सुल्क टेक्स जो है, बाइस, तीस पैसा है, और कुल सुल्क जो है आपका यह लग रहा है, 172, तीस पैसा, ठीक है, तो यह आप देख लें, ज्यादा फीस तो नहीं है, बिलकुल आपको जरूर फॉर्म बढ़ना चाहिए, आपका अगर सब्जेक्ट है, का प्रश्नो की संख्याँ अधिकतम अंको 0442 गंटे का समय, फिर जो है, subject-wise आपका चुх का remote lavender होगा, जिसमें प्रश्नो की संख्याँ 200 होगी, अधिकतम अंक 20..बढ़ना चाहिए, तीन घंटे का समय, ठीक है। लेकित परिक्षा हेतू जो है विशय सुची जो सब्जेक्ट हैं जो आपको बता दिये हैं और इनका पूरा सलेबस बिल्कुल कम्प्लीट सलेबस दिया हुआ है तो 140 पेजिस लास्ट तक जो है सब्जेक्ट वाइज सलेबस दिया गया है यह आप देख सकते हैं जो भी कैंडिडेट फॉर्म अप्लाए करेंगे इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा काफी अच्छी वेकेंसी है पर्मानेंट वेकेंसी है पर्मानेंट अगर आपका सब्जेक्ट है तो बिल्कुल फॉर्म अप्लाए करें ज्यादा फीस भी नहीं है थैंक यू